चाहिन दोस्तों आप देख रहे हैं दिललन टाप और मैं हूँ सच्चा देश भाक्त गाली बाज आशीश और आप कह रहे होंगे यह मैं क्या आज दो टंकियों के बीच में हूँ दरसल में मेरे किसी दोस्त ने मुझे कार उधार देने से माना कर दिया और अब मैं उसके आग यह भी तो बताऊंगा ने अपने वीडियो में कि मैं औरतों को सम्मान करता हूँ लगता है मामी आ रही है मैं गालिया नहीं देपाऊंगो मैं आभी जा रहा हूँ बाद या तो बाई सुनकर सिर में होगा दर्द इंस्टाग्राम पर बरसी गुरुग्राम की बारिश से ज्यादा तसवीरें पिक आफ दे में दिखाएंगे कलाकार की कलाकारी जो आपका दिन बना देगी लेकिन सबसे पहले शोशल मीडिया पर चले आज के मुख्य समाचार शुशांत केस में सुप्रीम कोट के सीवी आई जांचवाले फैसले के बाद बिहार डीजीपी गुपतेश्वर पांडे ने कहा बिहार के मुख्यमंत्री पर कमेंट करने की आउकात दिया चकरवर्ती की नहीं है इस पर सोशल मीडिया पर धेरो रियक्शन आए और उनका सार ये निकला कि एक शोशल मीडिया की आउकात नहीं है ट्विटर पर सुबह सुबह ट्रेंड हो रहा था एक शब्द एड्स जैसी नजर आया कि जेल में बंदे कथित संत के सिश्ष ये दावा कर रहे हैं कि मर्यादा में रहकर भक्ति करने से कैंसर और एड्स जैसी बीमारियां ठीक हो जाती ह अब ये लोग कह रहे हैं तो हो जाती होंगी ठीक हो ही रही हैं तो थोड़ा कोरोना का भी इलाज बता दे अब चलते हैं ट्विटर की ओर ट्विटर पर ट्रेंड हो रहा था हिंदुस्तानी भाव मानाव सभ्यता के विकास के सास इंसानों का एक ऐसा ग्रूप भी नजर आ आते हैं अब ऐसे भावों को जब भाईयों का समर्थन मिल जाता है तो आपको कभी कभी टीवी बगेर आपे भी नजर आ जाते हैं फिलहाल हिंदुस्तानी भाव की बात इसलिए हो रही है क्योंकि उसने इंस्टाग्राम पर एक वीडियो बना कर धर्म का अपमान करने वाल लाइन में भगवान का अभी नाम लिखते हैं और उसी लाइन में गालियां और अपशब्द भी लिखते हैं और दूसरों को यह सर्टिफिकेट देते हैं कि यह धर्म के बारे मैं ऐसा कह रहा है या वैसा कह रहा है लोगों ने इंस्टाग्राम को भी घेरा और पूछा कि ऐसे लोगों को वेरिफाई करके यह वैधता कैसे दे देते हैं लोगों ने इसे हेट स्पीच बताते हुए इसकी तुलना नाजी जर्मनी से भी कर डाली अब कहा यह जा रहा है कि पुलिस एक्शन ले यह प्लेटफॉर्म सेक्शन ले जहां यह वीडियोज डालते हैं और ऐसा जहर फैलाते हैं और उदर फेस्वुक पर भी ऐसा ही जहर फैला है हलदवानी के बिंदु खत्ता इलाके की एक महिला अपने होने वाले पड़ोसी से लड़ रही थी इस बात पर लड़ रही थी कि उसने उनके बगल में जमीन खरीद ली और कोट अनकोट वो निचली जाती के हैं इस बात से वो इतना ओफेंड थी कि उन्हें बुरी-बुरी बाते कह रही थी अब ये वीडियो जो है शोशल मीडिया पर वाइरल हुआ एकदम कास्टिस्ट बाते कहते हुए ये महिला लड़े जा रही थी ये कह रही थी मुझसे पूछे बिना ये जमीन क्यों ली और इनका ये कहना था यहां अच्छे लोग आते हैं और एक पर्टिकुलर जाती के लोगों के जमीन लेने के कारण उनको वहाँ पर अच्छा नहीं लग रहा है अब पूलिस ने क्या किया कि पूलिस के पास जब शिकायत गई तो इनके खिलाब जाच वगेर है शुरू कर दिया लेकिन शोशल मीडिया पर आया रिस्पॉंस खास तोर पर उन लोगों का जो पहाड़ों पर रहते हैं उन्हों ने कहा कि हमारे नेता दावे करते हैं कि यहां जाती बाद खत्म हो गया है लेकिन ऐसी कटरता जाती को लेकर लोगों की नजर आ जाती है समझदार लोगों ने इसकी काफी बुरा या की कियासा नहीं होना चाहिए साथ में ये सवाल भी किया कि अगर आप चाहें तो वीडियो में देख सकते हैं एक बच्ची भी है बच्चों पर क्या आसर जाता होगा ऐसी बातों का लोगों ने ये भी कहा कि ऐसे कुछ लोग बुरी बाते करके बाकी सब को भी आलोशना के केंदर में ला देते हैं अच्छी बात ये है कि कोई भी समझदार आदमी इनके समर्थन में खड़ा नजर नहीं आ रहा है काश्टिस्ट आंटी को उनके हाल पर छोड़ कर आते हैं दिल्ली की ओर दिल्ली में पानी बरसा नोईडा में भी पानी बरसा और गुरुगराम पर भी पानी बरसा गुरुग्राम में पानी गिरा और इंस्टाग्राम में तसवीरे, ढेख सारी तस्वीरे आई जिन में नजरा रहा था कि कहीं पे overbage पे पानी, कहीं साड़क पे पानी लोगों के घरों में पानी गुस गया था और बालकनियों से लोग इनने तस्वीरे खीश-खीश के डाली के सडकों पे आप कह रहे थे ना चलवा लीजिए आप यहाँ लोगों ने मजे भी लिए कार डूने की तस्वीर आई तो फोटो डाली और कहा फिल्म का पोस्टर डाला और कार डूड वेर इस माई कार क्योंकि यह सब पानी भरा हुआ है और सिर्फ चतने जरा रही है कार की यह तस्वीर आज खुब वाइरल हुई है गुरू राम से करनाचारे आर्टेस्ट हैं ट्विटर पर उनको किसी ने फोटो बेजी आर्टेस्ट मतलब वह ऐसे आर्टेस्ट हैं की तस्वीरों के साथ खेल करते हैं तो उनको ट्विटर पर किसी ने मैसेज बेजा और कहा कि हम गाहों से हैं शायद आप हमें रिप्लाई भी ना करें ल लोग इसको देखके इमोशनल हो गए और इसको खूब लाइक और रिट्वीट किया आएसा कि एक लाख तीस हजार के लगभग इस पर लाइक सा चुके हैं और ये दिन की सबसे वाइरल तस्वीर है बागी करण आचारे के बारे में आपको बता दें इनकी तस्वीर आपने ज कासा लगा कमेंट बॉक्स में बताईए वीडियो को लाइक भी कीजिए अनलाइक भी करेंगे तो आपका नुकसान है और वीडियो को अपने फैमिली वाले वाट्सअप ग्रूप के जरूर से जरूर शेयर कर दिए और ट्विटर फेस्बूक इंस्टाग्राम और क्या बच और वेबसाइट यहां नजर बना के रखिए हमारा एप जरूर इंस्टाल कीजिए कल हम फिर में होते हैं बाई बाई